जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका एरोमेटिक क्लासेस के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। तो आज हम इस वीडियो में human digestive system यानी कि मानव पाचन तंत्र से रिलेटेड 20 क्वेश्चन करने वाले हैं, जो कि T20 IPL की तरह हर एक ओवर की जैसे आपको परफॉर्म करना है। और इससे पहले हमारे दो पार्ट आ चुके हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप उनको देख सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा आपको। ओके, तो आज हम इसमें टॉप 20 जो बचे हुए हैं उसमें Part-3 में हम कवर करने वाले हैं। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं जिसमें बड़े और जटिल कार्बनिक अणु एंजाइम की सहायता से छोटे और सरल अणु में टूटते हैं। ओके, तो उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं जिसमें जो हम भोजन ग्रहण करते हैं वो सरल प्रक्रिया के द्वारा छोटे अणुओं में टूटते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए है हमारा श्वसन यानी कि रेस्पिरेशन, बी है उत्सर्जन, सी ऑप्शन नंबर सी है परिसंचरण और ऑप्शन नंबर डी है पाचन। तो उस प्रक्रिया को हम कहते हैं पाचन, ओके, डाइजेस्टिव, जिसमें प्रत्येक अणु छोटे छोटे भागों में सरलता से टूट जाता है, उसमें पाचन में यह प्रक्रिया होती है। ओके फ्रेंड्स, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 2, दांत का वह भाग जो मसूड़ों के ऊपर निकलता है, यानी कि जो मसूड़ों के ऊपर निकला हुआ रहता है, जो हमें बाहर से दिखाई देता है, वह भाग क्या कहलाता है उसके बारे में पूछा है। तो दांत की संरचना, बाहरी संरचना के बारे में बता देता हूँ फ्रेंड्स। जो बाहर से जो भाग दिखाई देता है यानी कि ये ऊपर वाला भाग, इसको कहते हैं क्राउन। ओके, उसके बाद अलावा उस क्राउन के नीचे वाले पार्ट को कहते हैं नेक यानी कि गर्दन, और उससे नीचे वाले पार्ट को कहते हैं रूट यानी कि जड़। जो हमें बाहर से दिखाई देता है दांत का पार्ट वो 1/3 होता है, संपूर्ण दांत का 1/3 ही हमें बाहर से दिखाई देता है, बाकी का 2/3 हमारे मसूड़ों में धंसा हुआ रहता है जिसको रूट कहते हैं। ओके, तो इस क्वेश्चन का आंसर नंबर बी हमारा राइट हो जाएगा, यानी कि क्राउन कहते हैं उसको, जो बाहर से दिखाई देता है उसे हम क्राउन कहते हैं। ओके फ्रेंड्स, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 3, सामान्य अक्ल की दांत कब निकलती है, यानी कि कितने वर्ष के बाद अकल की डाल हमारी निकलना शुरू हो जाती है। तो ऑप्शन नंबर ए है 18 वर्ष के बाद, ऑप्शन नंबर बी है 16 वर्ष के बाद, ऑप्शन नंबर सी है 12 वर्ष के बाद, ऑप्शन नंबर डी है 10 वर्ष के बाद। तो अकल की डाढ़ हमेशा वयस्क होने पर ही निकलेगी, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट हो जाएगा, अकल की डाढ़ ऑप्शन नंबर ए। ओके, 18 वर्ष के बाद ही निकलती है। यह अकल की डाढ़ को हम कहाँ पर देखते हैं, ये वाला जो दांत का हिस्सा है लास्ट वाला 8 नंबर का मोलर में, यानी कि चवर्णक दांत होते हैं, यानी कि 3 और 3 6 एक जबड़े में होते हैं और दोनों जबड़ों में मिलाकर 12 दांत मोलर होते हैं, जो कि हमारी अकल की दाढ़ भी इसी में काउंट होती है। ये थर्ड नंबर का पार्ट है जो हमारी अकल की दाढ़ होती है, ये सबसे बाद में 18 वर्ष के बाद ही निकलती है। ओके फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 4, जठर रस के संदर्भ में कौन असत्य है? असत्य का चयन करना है हमें, असत्य कौन सा कथन है? ऑप्शन नंबर ए है जठर रस अम्लीय प्रकृति का होता है। ओके। ऑप्शन नंबर बी है यह हल्के पीले रंग का होता है। ओके, सही है। सी है हमारा इसका pH 1.2 से 3.0 है। ओके, सही है। और यह क्षारीय प्रकृति का होता है। तो फ्रेंड्स डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, यानी कि यह असत्य है, यह क्षारीय प्रकृति का नहीं होता, यह अम्लीय प्रकृति का होता है। यानी कि इसका pH आप देख सकते हो 1.2 से 3.0 है, तो इसका pH इतना कम है, 7 से कम अम्लीय होता है, 0 से लेकर 7 तक यह अम्लीय प्रकृति के होते हैं, तो यह अम्लीय प्रकृति का है। ओके, क्षारीय प्रकृति का नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 5, मनुष्य में अंतिम पाचन कहाँ पर होता है? तो अंतिम पाचन के बारे में पूछा है। ऑप्शन नंबर ए है छोटी आंत में, ऑप्शन नंबर बी मलाशय में, ऑप्शन नंबर डी सी है आमाशय में, और ऑप्शन नंबर डी है बड़ी आंत में। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, छोटी आंत में हमारा संपूर्ण पाचन होता है। यानी कि छोटी आंत के बारे में आप देख सकते हैं, छोटी आंत की संरचना यहाँ पर बता रखी है। इससे यह 3 पार्ट से मिलकर बनी होती है छोटी आंत, जो कि पहले पार्ट को हम कहते हैं ड्यूडेनम, और बीच के पार्ट को कहते हैं जेजुनम, और अंतिम पार्ट को, छोटी आंत के अंतिम पार्ट को कहते हैं इलियम। ओके, तो 3 पार्ट छोटी आंत 3 भागों में विभाजित होती है और संपूर्ण पाचन हमारा छोटी आंत में ही होता है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 6 है हमारा, अगर रवि के पास दूध के दांत हैं तो इसकी संख्या अधिकतम कितनी हो सकती है? तो दूध के दांतों की संख्या पूछी है। दूध के दांतों की संख्या फ्रेंड्स कितनी होती है? तो जैसा कि मैंने आपको पढ़ाया था दांत का चैप्टर, उसमें बताया था दूध के दांतों की संख्या 20 होती है। फर्स्ट में जो पहली बार आते हैं, यानी कि जो फर्स्ट में बच्चों में आते हैं, उनकी संख्या 20 ही होती है। आप देख सकते हो ये दांत की संरचना के बारे में बताया हुआ है, जो कि इसमें जो प्रीमोलर हैं, यानी कि 2 इस साइड हैं और 2 इस साइड भी होंगे, यानी कि एक जबड़े में कितने होते हैं 4, तो दोनों जबड़ों में 8। और जो कि अकल दाढ़ होती है, जो कि मैंने बताया आपको 8वें नंबर का दांत मोलर में 1 नंबर इधर और 1 नंबर इधर, यानी कि एक जबड़े में 2 तो दोनों जबड़ों में 4, यानी कि 8 और प्लस 4, यानी कि ये 12 दांत होते हैं जो कि बाद में आते हैं वयस्क होने के बाद। ओके, पहले 20 दांत आते हैं, उनके गिरने के बाद दोबारा 20 दांत आते हैं, और उनके साथ दोबारा जो 20 दांत आते हैं उनके साथ ये 12 दांत भी आते हैं, जो कि हमारा right answer B option right हो जाएगा। ओके, तो 20 होते हैं। ओके, दूध के दांत कितने होते हैं? 20 होते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 है हमारा, जठर रस में उपस्थित नेच कारक डैश के अवशोषण के लिए आवश्यक है। तो नेच कारक जो जठर रस में जो उपस्थित नेच कारक होता है वो है किसके अवशोषण के लिए आवश्यक है? विटामिन के के अवशोषण के लिए, यानी कि विटामिन ए के अवशोषित होता है, विटामिन सी अवशोषित होता है, या विटामिन B12 अवशोषित होता है, या विटामिन B9 अवशोषित होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, विटामिन B12 को अवशोषित करता है आपको याद होगा फ्रेंड्स, विटामिन ए और विटामिन B12 हमारे अंदर संचित होकर रहते हैं और में से निकल जाते हैं। ओके, तो जठर रस में नेज कारक अवशोषित किसको करते हैं? B12 को करते हैं। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा हमारा। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 है, दूध के दांत में अनुपस्थित होते हैं, यानी कि जो दूध के दांत होते हैं फ्रेंड्स उनमें कौन से दांत नहीं होते? तो कितनी बार मैंने बताया है आपको, अग्रचवर्णक ये प्रीमोलर्स दांत होते हैं जो कि दूध के दांत में काउंट नहीं किए जाते, बच्चों में यह नहीं होते। ओके, तो बी ऑप्शन राइट हो जाएगा हमारा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 है, पित्तरस कहाँ से स्रावित होता है? पित्तरस ए ऑप्शन हो जाएगा अग्नाशय से, बी है आमाशय, सी है यकृत और डी है छोटी आंत। तो फ्रेंड्स पित्तरस यानी कि बाइल जूस के बारे में मैं आपको बता देता हूँ, यह उत्पादित यानी कि बनता है लीवर में। कहाँ बनता है? तो हमारा इस क्वेश्चन का राइट आंसर तो यकृत हो जाएगा। और यहाँ से बनने के बाद इस बाइल डक्ट के द्वारा यहाँ पर ये नाशपाती के समान थैली दिख रही है, इसको कहते हैं गॉल ब्लैडर, इसमें जाके संचित हो जाता है। और ये बाइल डक्ट के थ्रू, बाइल डक्ट यानी कि हेपेटिक डक्ट होती है ये, और ये छोटी आंत के ड्यूडेनम वाले पार्ट में चला जाता है। ओके, यहाँ से इसकी क्रियाएं संपन्न होती हैं। तो बाइल जूस की बात करें तो यह कहाँ बनता है? यकृत यानी कि लीवर में बनता है, जो कि हमारे मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। उसके बाद सेकंड नंबर की बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है फ्रेंड्स? पेनक्रियाज यानी कि अग्नाशय सेकंड नंबर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। क्वेश्चन नंबर 10 कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 है, एक सामान्य व्यक्ति में प्रतिदिन कितना लार का स्रावण होता है, यानी कि कितना प्रतिदिन कितनी लार बनती है, इसके बारे में पूछा है। तो एक सामान्य व्यक्ति में एक दिन में कितना लार बनता है फ्रेंड्स? 1 से और 1.5 लीटर यह बनता है, लेकिन हमें ज़्यादा वाला लगाना है 1.5 लीटर। अगर दोनों ऑप्शन में है लगभग 1 लीटर लगभग 1.5 लीटर, तो हमें 1.5 लीटर ऑप्शन टिक करके आना है। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, और लार में फ्रेंड्स कौन सा एंजाइम पाया जाता है? Ptyalin enzyme. Okay, जो कि हमारे भोजन में मिला हुआ कार्बोहाइड्रेट होता है, उसके पाचन में सहायक होता है। क्वेश्चन नंबर 11 है, आमाशय में दूध में उपस्थित प्रोटीन, यानी कि आमाशय दूध में जो कौन सा प्रोटीन उपस्थित होता है? कैसीन प्रोटीन को पेप्टोन्स में कौन सा एंजाइम तोड़ता है, यानी कि प्रोटीन का जो दूध में कैसीन प्रोटीन होता है उसका पाचन कौन सा एंजाइम के द्वारा होता है? तो यह जठर लाइपेज एंजाइम के द्वारा, ए ऑप्शन है, बी है पेप्सिन के द्वारा, सी है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल यानी कि HCl के द्वारा, और डी है रेनिन के द्वारा। तो जो कि हमारे आमाशय में रेनिन एंजाइम निकलता है उसी के द्वारा कैसीन प्रोटीन कैसोनिजिन में बदलता है। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा D option. Okay, next question देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 है हमारा, जरूरत पड़ने पर संचित ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कौन बदलता है? तो जो ग्लाइकोजन हमारे अंदर संचित रहता है उसको ग्लूकोज में कौन बदलता है? ए ऑप्शन हो जाएगा सोमेटोस्टेटिन हार्मोन, बी है इंसुलिन हार्मोन, सी है ट्रिप्सिन हार्मोन और डी है ग्लूकागोन हार्मोन। तो फ्रेंड्स ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में ग्लूकागोन हार्मोन परिवर्तित करता है। इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर है डी। ओके, हमारे आमाशय की में तीन तरह की सेल पाई जाती हैं, अल्फा सेल्स, बीटा सेल्स और गामा सेल्स। अल्फा सेल्स से फ्रेंड्स ग्लूकागोन हार्मोन निकलता है जो कि ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में परिवर्तित करता है, और बीटा सेल्स से हमारा इंसुलिन निकलता है जो कि रक्त में इंसुलिन की मात्रा को नियंत्रित करके रखता है। इसकी कमी से मधुमेह रोग हो जाता है। और डेल्टा सेल्स से हमारा सोमेटोस्टेटिन हार्मोन निकलता है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 13, जीभ के किस भाग में मीठे स्वाद का पता चलता है? तो फ्रेंड्स जीभ के किस भाग में मीठे स्वाद का पता चलता है? तो मैं पांचों स्वाद के बारे में आपको बता देता हूँ। आप देख सकते हैं ये जीभ की संरचना है जिसमें यह जीभ का पिछला वाला भाग जो कि बिटर स्वाद देता है, यानी कि कड़वा स्वाद यहाँ से महसूस होता है। जब भी आपको फ्रेंड्स टेबलेट खानी है तो आप हमेशा जीभ के अगले वाले हिस्से पर ही टेबलेट को रखकर खाएं, आपको बिल्कुल भी कड़वाहट महसूस नहीं होगी। ओके, और ये होता है साल्टी या स्वाद, इधर स्वीट स्वाद के पास में ही साल्टी स्वाद की रक्त कलिकाएं पाई जाती हैं, यानी कि नमकीन स्वाद। और ये होता है कड़वा कड़वा यानी खट्टे स्वाद के लिए। ये तो पिछले वाला हो गया कड़वे स्वाद के लिए, और ये है खट्टे स्वाद के लिए हो गया। दोनों सौर जहाँ लिखा हुआ है वो खट्टे स्वाद के लिए हो गए। और उसके अलावा यहाँ पर बीच में उमामी स्वाद पाया जाता है, जो कि उमामी फ्लेवर आते हैं। आजकल मैगी खाई होगी कभी आपने, तो उसका फ्लेवर उमामी होता है। तो उमामी स्वाद के लिए ये बीच की रक्त कलिकाएँ पाई जाती हैं। ओके फ्रेंड्स, पांचों स्वादों के बारे में आपको पता चल गया। आगे मीठे का स्वाद होता है, पीछे कड़वे का स्वाद होता है, अगल बगल में हमारे साइडों में नमकीन और खट्टे का स्वाद होता है और बीच में उमामी स्वाद होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हमारा सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, यानी कि अग्रभाग में ही मीठे का स्वाद होता है। ओके, क्वेश्चन नंबर 14 है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचन ग्रंथि नहीं है? तो फ्रेंड्स पाचन ग्रंथि अग्नाशय नहीं है, पेनक्रियाज बिल्कुल है, पाचन ग्रंथि है, पाचन का कार्य करती है। बी है हमारा थायराइड ग्लैंड, थायराइड ग्लैंड जो कि हमारे गले में पाई जाती है, यह बिल्कुल भी पाचन का कार्य नहीं करती है। इसकी कमी, इसमें अगर थायरोक्सिन हार्मोन निकलता है थायराइड ग्रंथि में, जिसकी कमी से हमें घेंघा या गलगंड गोइटर रोग हो जाता है, और यह आयोडीन की मात्रा को नियंत्रित करके रखती है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन थायराइड ग्लैंड। और लार ग्रंथि की बात करें, लार ग्रंथि से हमारे मुंह में टाइलिन एंजाइम निकलता है, जो कि हमारे खाने के अंदर जो कार्बोहाइड्रेट लिया जाता है उसके पाचन में सहायक होती है। और उसके अलावा डी यकृत की बात करें तो यह मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। तो इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर हुआ B option thyroid gland. Okay, next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 15, मनुष्य में अग्नाशय के संदर्भ में कौन असत्य है? तो अग्नाशय के बारे में क्या असत्य है इसके बारे में बताना है फ्रेंड्स। तो अग्नाशय ए ऑप्शन हो जाएगा, यह ग्रहणी में घेरे एक पीले रंग की ग्रंथि है। तो ओके, अग्नाशय ग्रंथि ये एक पीले रंग की ग्रंथि है, ठीक है।
बी है हमारा यह एकमात्र मिश्रित ग्रंथि है, तो अग्नाशय एकमात्र मिश्रित ग्रंथि है जो कि अंतःस्रावी ग्रंथि और बहिःस्रावी ग्रंथि दोनों का कार्य करती है। ओके, यह शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, तो यह रॉन्ग हो जाएगा हमारा, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। यानी कि सबसे बड़ी ग्रंथि तो लीवर है, उसके बाद यह शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है, तो यह शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है। तो सबसे बड़ी ग्रंथि नहीं है फ्रेंड्स, दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है। ओके, क्वेश्चन नंबर 16 है, उस नलिका को क्या कहते हैं जिससे पित्तरस और अग्नाशयी रस दोनों एक साथ आकर छोटी आंत के ड्यूडेनम में मिलते हैं? तो ए ऑप्शन है हमारा नोकल नलिका यानी नोकल डक्ट, बी है पित्त नलिका यानी कि बाइल डक्ट, और सी है यकृत अग्नाशयी नलिका यानी कि हेपेटिक पेनक्रियाज डक्ट, और ये पेनक्रियाटिक डक्ट। तो इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, यकृत अग्नाशयी नलिका, यानी कि यकृत अग्नाशयी नलिका के द्वारा ही इसमें क्वेश्चन पूछा हुआ है। अग्नाशयी रस साथ में छोटी आंत में ड्यूडेनम वाले में पहुंचता है, ड्यूडेनम वाले पार्ट में, छोटी आंत के ड्यूडेनम वाले पार्ट में पहुंचता है। ओके, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी। ओके, क्वेश्चन नंबर 17 कर लेते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर 17 है, निम्नलिखित में से कौन हमारे मुख गुहा में उपस्थित नहीं होता है? तो यानी हमारे मुंह में कौन सा उपस्थित नहीं होता है? ए है हमारा एपिग्लोटिस, बी है रस संबंधी ग्राही, और सी है जीभ, और डी है दांत। तो फ्रेंड्स आप दांत की बात करें तो दांत तो हमारे मुंह गुहिका में उपस्थित होते हैं, जीभ भी हमारे मुख गुहिका में उपस्थित होती है। उसके अलावा रस संबंधी ग्राही यानी कि जो लार स्त्रवण करती हैं ग्रंथियां, वो भी हमारे मुंह में होती हैं। और एपिग्लोटिस की बात करें फ्रेंड्स तो एपिग्लोटिस हमारे मुख गुहिका में नहीं होता है। यह है हमारा राइट आंसर हो जाएगा। एपिग्लोटिस की बात करें तो हमारे गले में उपस्थित होता है। यह संरचना आप देख रहे हो गले में, यह ही एपिग्लोटिस होती है जो कि हमारे द्वार का काम करती है। भोजन आता है तो श्वास नलिका को बंद कर लेती है और श्वास आती है तो भोजन नलिका को बंद कर लेता है। ओके, एपिग्लोटिस का कार्य ये होता है, हमारे भोजन को या पानी को हमारी श्वास नली के द्वारा फेफड़ों में नहीं पहुंचने देता है। अगर बाई चांस हम बातें करते करते भोजन ग्रहण कर रहे हैं तो हम सांस भी उसके साथ में ही लेते हैं और किसी गलतफहमी के चक्कर में यह कंफ्यूज हो जाता है और हमारा भोजन श्वास नलिका में चला जाता है, तो हमें ठसका महसूस होता है यानी खांसी आना स्टार्ट हो जाती है, तो वो फटाक से ऊपर उसको भोजन को फेंक देता है। ओके फ्रेंड्स, तो एपिग्लोटिस इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 है हमारा, मानव शरीर के भाग और उसकी आकृति के संदर्भ में गलत विकल्प को चयन करें। तो यानी कि मानव शरीर के जो कि हमारे यहाँ पर दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर ए यकृत, ऑप्शन नंबर बी है आमाशय, और ऑप्शन नंबर सी है पित्ताशय, और ऑप्शन नंबर डी है ड्यूडेनम। यानी कि इसके बारे में पूछा है फ्रेंड्स, आकृति के बारे में पूछा है। ऑप्शन नंबर डी के बात करें हम ड्यूडेनम, जो कि सी के आकृति का होता है। ये ड्यूडेनम वाला पार्ट सी के आकृति का होता है। यहाँ पर ऑप्शन छुप गया है फ्रेंड, यहाँ पर सी लिखा हुआ था, सी के आकृति का होता है। ओके, यह होता है, ठीक है। पित्ताशय की बात करें यानी कि गॉल ब्लैडर की बात करें इसकी, तो यह नाशपाती के आकार का होता है, तो राइट हो जाएगा, यह सही है, नाशपाती के आकार का होता है। आमाशय की बात करें फ्रेंड्स ये वाला, तो यह जे, अंग्रेजी के अक्षर जे की आकृति के समान होता है, यहाँ पर जे लिखा हुआ था ऐसे, तो आमाशय जे की आकृति का होता है। यकृत यानी कि लीवर की बात करें तो यह एल की आकृति का नहीं होता है और यह हमारे क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। पूछा है विकल्प सम्मिलित नहीं है, तो एल की आकृति का हमारा यकृत नहीं होता है। बाकी के अलावा आमाशय हमारा जे की आकृति का होता है, पित्ताशय नाशपाती के आकार का होता है, ड्यूडेनम सी के आकार का होता है। ओके फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 19 कर लेते हैं। मनुष्य में पित्त के संदर्भ में कौन सही नहीं है? तो पित्त यानी कि बाइल जूस होता है, उसके बारे में कौन सा सही नहीं है? तो ए है हमारा यह वसा का पायसीकरण नहीं करता है, बी है हमारा इसके पास कोई एंजाइम नहीं होता है, सी है हमारा प्रतिदिन 600 ml से 1 लीटर तक बाइल जूस का निर्माण होता है। ओके, और डी है इसका pH 7.7 से 8.4 तक होता है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो सही कौन सा नहीं है फ्रेंड्स? यह वसा का पायसीकरण नहीं करता है फ्रेंड्स, वसा का पायसीकरण करता है और इसके पास कोई एंजाइम नहीं होता है, ये हमारा राइट है, ये वाला गलत हो जाएगा। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ए नंबर का हो जाएगा हमारा, वसा का पायसीकरण नहीं करता है, वसा का पायसीकरण तो लीवर करता है, बाइल जूस करता है। ओके, क्वेश्चन नंबर 20 है, निम्न में से कौन सा एक यकृत का कार्य नहीं है? तो यकृत का कार्य कौन सा नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है फाइब्रोनोजन और हेपेरिन का निर्माण करना है, तो फाइब्रोनोजन और हेपेरिन का निर्माण करता है यकृत। वयस्कों में आरबीसी का निर्माण, ओके, वयस्कों में आरबीसी का निर्माण नहीं करता है। तो वयस्कों में आरबीसी का निर्माण कहाँ पर होता है? आरबीसी का निर्माण होता है अस्थि मज्जा में। ओके, वयस्कों में आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है? अस्थि मज्जा में। और उसके अलावा दो ऑप्शन और पढ़ लेते हैं। ऑप्शन नंबर सी है इसके अतिरिक्त ग्लूकोज में ग्लाइकोजन का निर्माण करना और इसको संचित करके रखना, ओके सही है। और विषैले अमोनिया को यूरिया में बदलने का कार्य यह हमारे यकृत का ही होता है, लीवर का ही होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, यानी कि वयस्कों में आरबीसी का निर्माण करना। वयस्कों में आरबीसी का निर्माण कहाँ पर होता है फ्रेंड्स? अस्थि मज्जा में होता है, बोन मेरो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिए फ्रेंड्स। क्वेश्चन अच्छे लगे हों, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सही क्वेश्चन लगे हों आपको, तो क्वेश्चन हमारी वीडियो को सपोर्ट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने चाहने वालों के पास, अपने दोस्तों के पास, सोशल मीडिया ग्रुप्स में आप हमेशा इसको सपोर्ट कीजिएगा। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके पास में जो लाल बटन के पास में बेल आइकन भी होगा उसको भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे क्या है हमारे नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास पहुँच जाएंगे। और वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स, आपका दिन मंगलमय हो। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं नेक्स्ट T20 top question के साथ हम। तो अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।